नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। बात करेंगे बिहार के संविदा कर्मियों को जो लंबे समय से इंतजार था, फाइनली एक अक्टूबर का दिन आ चुका है। आप सभी संविदा कर्मचारियों के लिए खुशखबरी का दिन आ चुका है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, बिहार के संविदा कर्मियों से जुड़ी जो भी खबर आएंगे सबसे पहले आप सभी संविदा कर्मचारियों को देखने और सुनने को मिलेगा। तो लंबे समय से आप सभी संविदा कर्मचारियों को नियमितीकरण का इंतजार था, तो फाइनली वह घड़ी आ चुकी है बिहार में संविदा कर्मियों के नियमितीकरण को लेकर के। आज सम्राट चौधरी जी ने साफ तौर पे खुलासा करते हुए कहा है कि बिहार के संविदा कर्मियों का नियमितीकरण प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है, यानी एक अक्टूबर से नियमितीकरण आदेश धड़ाधड़ जारी हो रहा है एक से एक विभागों का। दोस्तों, टोटल बिहार में चौवालीस विभाग संविदा पर कार्य करता है। उन चौवालीस विभाग में से पैंतीस विभाग को बिहार सरकार एक सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने का वादा किया है। तो इन पैंतीस विभागों का नियमितीकरण आदेश जो है आज से जारी होना शुरू हो चुका है। बस इसमें जो है आपका अनुभव जो देखा जा रहा है वह दस साल का अनुभव देखा जा रहा है और आपकी उपस्थिति जो है साठ प्रतिशत की देखी जा रही है। सम्राट चौधरी जी ने खुलासा करते हुए कहा है कि बिहार में चार लाख संविदा कर्मचारियों को बिहार सरकार एक सरकारी कर्मचारी का दर्जा देगी। तो इन चार लाख संविदा कर्मियों को अपने तरफ से पूरा तैयार रहना है। आप लोगों को नए नियमावली के तहत डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, यानी दिवाली के बोनस के उपलक्ष्य में आप सभी संविदा कर्मचारियों को नियमितीकरण आदेश जारी करने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। तो सम्राट चौधरी जी का कहना है आप लोग पूरी तरह से तैयार रहिए। एक एक संविदा कर्मी जिनका भी अनुभव नौ साल का हो चुका है, आप लोग पूरी तरह से तैयार रहेंगे। और जिनका अनुभव नौ साल से कम का है उन संविदा कर्मचारियों के मानदेय में वृद्धि का ऐलान हो चुका है। तो फाइनली आप सभी संविदा कर्मचारी अपने तरफ से तैयार रहेंगे। जिनका अनुभव नौ साल से ज़्यादा है वो है अपने डॉक्यूमेंट को रेडी रखेंगे और जिनका अनुभव नौ साल से कम का है उनके मानदेय में बिहार सरकार के द्वारा सत्तर प्रतिशत की वृद्धि की जा रही है। तो बहुत जल्द यह नई नीति आप सभी के बीच में लागू हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।